अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, स्वागत है आपका इस YouTube channel JK study material में। JKBOPEE के जितने भी एस्पायरेंट्स हैं जिन्होंने 2024 सेशन में JKBOPEE का फॉर्म सबमिट किया है या एंट्रेंस दे दिया है, जिन्होंने एंट्रेंस दे दिया है उनका यहाँ पर Counseling कब से स्टार्ट होगा, जिन्होंने एंट्रेंस नहीं दिया है क्या उनका एंट्रेंस होगा या फिर उनके मार्क्स के बेस पर उनको एडमिशन मिलेगी, एंड जब Counseling होती है उसके लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आज से ही रेडी रखने हैं, एंड Counseling कैसे अटेंड करनी होती है, एंड वहां पर अगर आपको कॉलेज मिलेगी उसको चेंज कैसे करना है, ये सब चीजें हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। आपने इस वीडियो को एंड तक देखना है। जैसे कि जितने भी स्टूडेंट्स ने 2024 सेशन में JKBOPEE का फॉर्म सबमिट किया था या एंट्रेंस भी दे दिया है, जैसे कि बी फार्मेसी डी फार्मेसी हो गया, उसका first round of Counseling complete हो चुका है, फर्स्ट सिलेक्शन लिस्ट भी आ चुकी है। अब जो भी सीट्स अब यहाँ पर पेंडिंग है जिनमें एडमिशन नहीं हुई है उसका सेकंड राउंड स्टार्ट होगा। देखो सेकंड राउंड कब स्टार्ट होगा, अभी फिलहाल सेकंड जो ऑप्शन है वो बीई बीटेक को दिया गया है। बीई बीटेक की यहाँ पर Counseling Start हो जाएगी थर्टी जून से। जैसा कि यहाँ पर आपको दिखाई देगा नोटिफिकेशन, रैंक वन से लेकर रैंक 500 तक के स्टूडेंट्स को 30 जून को जाना है, रैंक 501 से लेकर 1100 तक के स्टूडेंट्स को फर्स्ट जुलाई को जाना है, रैंक 1101 से लेकर 1662 तक के स्टूडेंट्स को सेकंड जुलाई को जाना है। मतलब सभी स्टूडेंट्स को बुलाया गया है। डॉक्यूमेंट्स कौन से रखने साथ में वो मैं आपको एंड में बताऊंगा, क्योंकि सभी स्टूडेंट्स के लिए कॉमन यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स रहने वाले हैं। जैसा कि bscnursing और BSc paramedical, BSc technology courses है, उसका यहाँ पर सबसे ज्यादा स्टूडेंट्स होते हैं, तो उसकी Counseling जो है वो जुलाई के महीने में स्टार्ट होगी। कब होगी, जैसा कि मैंने कंफर्म किया था JKBOPEE के यहाँ पर ऑफिशियल से, उन्होंने बोला था अब भी बहुत से स्टूडेंट्स या बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स जिन्होंने रिसेंटली ट्वेल्थ पास किया उन्होंने मार्क्स अपने अपडेट नहीं किए। हम कोशिश करेंगे बीच में कुछ दिन लिंक एक्टिवेट करेंगे, स्टूडेंट्स को बोलेंगे वो अपने मार्क्स अपडेट करें, या तो सिंपली हम डायरेक्टली डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाएंगे तो वहां पर ही मार्क्स अपडेट कर देंगे। अभी वो सोच रहे हैं कि इन दो में से कौन सा ऑप्शन वो चूज करेंगे। अब जैसे जो भी ऑप्शन उन्होंने चूज किया आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। एंड बीई बीटेक की Counseling कंप्लीट होगी सिंपली, जैसा कि एक यहाँ पर प्रोग्राम है उसकी Counseling कंप्लीट होगी, फिर सेकंड जो प्रोग्राम है उसकी Counseling Start होगी, क्योंकि JKBOPEE में आपने जाना होता है जम्मू के स्टूडेंट्स को जम्मू JKBOPEE ऑफिस, कश्मीर के स्टूडेंट्स को श्रीनगर बोपी ऑफिस, तो इतना वहां पर स्टाफ नहीं है, इतनी स्पेस नहीं है कि सभी स्टूडेंट्स को एक ही बार बुलाएं। जैसा बीई बीटेक का कंप्लीट होगा, फिर सेकंड जो कोई कोर्स है उसका स्टार्ट होगा, फिर थर्ड कोर्स का स्टार्ट होगा। आपने हमारे साथ जुड़े रहना है, आपको यहाँ पर इंफॉर्मेशन मिलती रहेगी। अब ऐसे जीएनएम और एएनएम है, जीएनएम लेटरल एंट्री है, ट्वेल्थ बेस्ड पैरामेडिकल के बाकी जो भी कोर्सेज हैं जिसका फॉर्म अगर आपने सबमिट किया है तो पूरे चांसेस हैं एंट्रेंस एग्जाम नहीं होगा, आपको ट्वेल्थ के मार्क्स के हिसाब से ही यहाँ पर सिलेक्शन होगी। ट्वेल्थ बेस्ड पैरामेडिकल का जितने भी स्टूडेंट्स ने फॉर्म फिल किया है। F M P I W, M M P I W tenth based paramedical programme है, यहाँ पर आपको टेंथ के मार्क्स के हिसाब से ही सिलेक्शन होगी, एंट्रेंस एग्जाम के चांसेस बिल्कुल भी नहीं है। पोस्ट बेसिक bscnursing की मेरिट लिस्ट तो आ चुकी है, उसका यहाँ पर जो Counseling वगैरह है वो भी जुलाई के महीने में स्टार्ट होगी। एंड एमएससी नर्सिंग का भी यहाँ पर प्रोसेस जो है वो at the end of July जो है कंप्लीट हो जाएगा। डॉक्यूमेंट्स की बात करें, जितने भी स्टूडेंट्स सिर्फ टेंथ बेस्ड पैरामेडिकल को छोड़कर बाकी सभी स्टूडेंट्स को ट्वेल्थ की मार्कशीट अपनी रेडी रखना, डोमिसाइल सर्टिफिकेट एंड अगर कोई कैटेगरी सर्टिफिकेट है वो साथ रखना, डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट जो आपको जेके बोस की तरफ से इश्यू होता है टेंथ पास करने के बाद, ये डॉक्यूमेंट साथ रखना। और आपको यहाँ पर वन थाउज़ेंड रुपीज़ फ़ीस जो है वो लगेगी साथ में। तो ये चीज़ें आपने साथ में रखनी है, बस यही चीज़ें आपने साथ में रखनी है जब आपकी Counseling होगी। कब Counseling होगी, कैसे होगी, जैसे जैसे इन्फॉर्मेशन आती रहेगी आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा।